Namaskar friends, Online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं S B I C S P portal के रिगार्डिंग एक यहाँ पे नया अपडेट आ चुका है, उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ये अपडेट जो है software से रिलेटिव है। ये software हमें जो है नया वाला इंस्टॉल कर लेना है। अगर आप इस software को इंस्टॉल नहीं करेंगे तो आपको तरह तरह का जो है S B I C S P portal पे जो है आपको जो है प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको इस software के बारे में पूरा प्रोसेस हम बताएंगे कि कहाँ से इसको डाउनलोड करना है, कौन सा software है, पूरा प्रोसेस इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव एंड सी एस सी से रिलेटिव कोई भी अपडेट आता है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। चलिए हम बात कर रहे थे software का। तो सबसे पहले यहाँ पे जो है Periservice का software यहाँ पे आपको अपडेट कर लेना है। यहाँ पे अगर आप जो है करेंट में software जो यूज़ कर रहे होंगे सबसे पहले उसको आप चेक कर लीजिएगा। जैसे ही यहाँ पे सर्च बॉक्स में जो है आप पेरी लिखिएगा तो उसका वर्जन आप देख पाएंगे, जो अभी करेंट में हम यूज़ करते हैं Periservice का वर्जन जो है one point one point six six है, यानी कि लास्ट में जो सिक्स सिक्स है ये वर्जन अभी करेंट में चल रहा है, सभी लोग यूज़ कर रहे हैं। Periservice जो है हमारे एक तरह से कहें माइक्रो एटीएम आप यूज़ कर रहे हैं, पासबुक प्रिंटर अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होना चाहिए, अपडेट होना चाहिए, तभी आपका दोनों ये प्रोडक्ट यानी कि पासबुक प्रिंटर और माइक्रो एटीएम वर्क कर पाता है। तो यहाँ पे उसका नया वाला वर्जन आ गया है, जो है one point one point six eight, ये नया वाला वर्जन आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नया वर्जन को हमें इंस्टॉल कर लेना है। तो उसके लिए हमें करना क्या है, क्या-क्या प्रोसेस करना पड़ेगा, उसके लिए हम थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले अपने पोर्टल को यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। जैसे हम लॉगिन करते हैं, यहाँ पे अपने पोर्टल को हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करके उस software को डाउनलोड करना है और उसको एक्सट्रैक्ट करके सिंपली हमको उसको इंस्टॉल कर लेना है। तो जो भी आपके जो है माइक्रो एटीएम पासबुक से रिलेटिव एंड अदर कोई भी जो इशू आ रहे हैं आपके सिस्टम में, वो आपकी दूर हो जाएगी। तो यहाँ पे हम देखिए पोर्टल को हम लॉगिन कर लिए हैं। लॉगिन करने के बाद आपको रिपोर्ट को खोलना है। यहाँ पे हम रिपोर्ट पे ओपन कर देते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे रिपोर्ट पे खोलिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप डाउनलोड ऑप्शन में आ जाइएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड में आप आ जाइएगा। डाउनलोड में आने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे में आपको Periservice का जो है यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। इस पे आपको क्लिक करके सिंपली Periservice यहाँ पे सेलेक्ट करके आपको डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पे ऑलरेडी हमने डाउनलोड कर रखा है। यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको जो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। ये करीब पैंतीस से चालीस एम बी का ये फाइल है, आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आपको हम दिखा देते हैं। यहाँ पे डेस्कटॉप पे मैंने उसको डाउनलोड कर लिया है। उसके बाद इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। यहाँ पे देखिए राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक जो है एक्सट्रैक्ट here हमने कर दिया। यहाँ पे इस तरह से एक्सट्रैक्ट होकर नया आपको फोल्डर यहाँ पे बन करके Periservice का आ जाएगा। तो यहाँ पे आप राइट क्लिक करके यहाँ पे जहाँ भी आपका डाउनलोड हुआ है वहाँ पे एक्सट्रैक्ट here किए गए है। तो यहाँ पे जो है Periservice का नया फोल्डर बन जाएगा और यहाँ पे आपको जो है नया वाला software यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। 1.1.68 जो नया वाला वर्जन अभी लेटेस्ट में आया हुआ है, ये हमारे S B I C S P portal से रिपोर्ट में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अगर माइक्रो रिलेटिव एंड जो है पासबुक प्रिंटर से रिलेटिव कोई भी आपका इशू आ रहा है सिस्टम से संबंधित, तो आप इस सर्विस को पहले इंस्टॉल कर लें। उसके बाद अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तब जो है अपने जो है एक तरह से कहें अपने कंपनी से कांटेक्ट करें। तो इस वीडियो में नया वाला अपडेट ये है, इसको ज़रूर software को इंस्टॉल कर लें ताकि फ्यूचर में आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर।